नमस्कार, मैं montoo raja anti corruption india से स्वागत है आपका। इस समय रामलीला मैदान में मौजूद हूं और कई एक लंबे अरसे के बाद कहेंगे, कई दिनों के बाद मेरे साथ मौजूद हैं toko Sheetal. Arunachal against corruption जो एक मूवमेंट जनरेट किया, क्रिएट किया, उसके चलते दिल्ली पहुंच गई। बहुत बहुत स्वागत है, अ, toko Sheetal जी। कई दिनों बाद आपको प्रोटेस्ट पे देखा है, क्या कारण रहा? पहले जनता को हम ये बताना चाहेंगे, इतने दिनों से कहाँ गायब थी, लास्ट टाइम आपको घर पे पकड़ा था।
धन्यवाद मोन्टू भाई दोबारा नए साल में मिलने के लिए, और नया साल आपको बहुत बहुत नए साल की शुभकामनाएं। जी एक्चुअली मैं गायब नहीं हुई थी, मजबूर थी मैं, घर के अंदर चार दीवारी के अंदर कैद होकर रह गई थी, क्योंकि दिल्ली पुलिस जो है हमें जंतर मंतर पे परमिशन नहीं दे रहे थे। पिछले एक महीने से ताल मटोल टाल मतोल गोल मतोल करते हुए जबरदस्ती आखिर में जब हमने कहा कि हम कोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे, कि हम सवाल करेंगे कि हम भारत के नागरिक हैं, हमें परमिशन क्यों नहीं दिया जा रहा है, तब जा करके रामलीला मैदान का परमिशन हमें ग्रांट हुआ है।
क्योंकि आजाद देश के अंदर जो लोग है, जो नागरिक है, उसको ये संविधान अधिकार देता है कि वो अपनी बात उठा सके, अपने, अपना प्रदर्शन कर सके। क्या लगता है इसके पीछे का कारण कैसे देखती हैं, क्यों सरकार या सिस्टम कहा जाए परमिशन क्यों नहीं दे रहा?
ये सीधी सी बात है मोन्टू भाई, क्योंकि हमारी आवाज़ दबाना चाहते हैं। उन्होंने हर वो हथकंडे अपना लिया हमें तोड़ने के लिए, उस पर कामयाब नहीं हुई तो अभी ये अपनी मतलब एक सरकारी पोजीशन के होने का नाजायज फायदा उठाना चाहते हैं, इसीलिए हमें परमिशन नहीं दे रहे। परमिशन में बहुत सारे रोड़े अ-, अटका रहे हैं। बात बाकी और क्या होगी, क्योंकि हमारी बातों में सच्चाई, इसीलिए वो डरते हैं हमारी आवाज़ से।
दिल्ली के अंदर काफी ठंड बढ़ गई है, पिछले छह महीने से पांच महीने कंप्लीट हो चुके हैं, छठा महीना चल रहा है। पैदल यात्रा आप करके आई, तमाम आज जो है ट-, टेम्परेचर जो जा रहा है वो चार पाँच डिग्री तक पहुंच रहा है। क्या लगता है सरकार को दया दृष्टि सरकार बरपाएगी आप लोगों पे, कुछ सुनेगी नहीं सुनेगी? छह महीने से आप लोग, अ, अपने जो है मांगे लेके खड़े हैं यहाँ पे।
देखिए मोन्टू भाई, सरकार बिल्कुल नहीं सुन रहे हैं अभी तक, तो मुझे ये लग रहा है। अब कल देखते हैं कि कल वो सुनता है कि नहीं सुनता है, और अगर वो कल भी बिल्कुल नहीं सुनता है तो अब हम है, हम यहाँ पर गर्मी के मौसम में निकले थे अरुणाचल से, और पूरा धूप में सर जल कर बहुत ही ज़्यादा तप तप कर त-, एक मतलब एक ऐसी धूप में हम जल जल कर तप कर यहाँ पहुँचे थे। अब यहाँ फिर सर्दी छा गया और सर्द भी ऐसी ठंड है, दिल्ली की ठंड, कि हमारे पहाड़ों पर उल्टा अभी गर्मी है और यहाँ की ठंड जो है सीधे वो यहाँ अंदर जाती है।
दिख रहा है आप कांप रही हैं इस टाइम ठंड के मारे।
तो इसीलिए हम यहाँ पर और ज़्यादा वक्त बर्बाद ना करते हुए, अगर सरकार ने ये रवैया अपना ही लिया है कि हमसे बात नहीं करेंगे, हमारे मुद्दों पर चर्चा नहीं करेंगे, तो आगे का भी हम भी देखते हैं कि हम सरकार से किस तरीके से पेश आते हैं।
अभी सुनने में ये भी आया था, अ, देश के अंदर जो राहुल गांधी हैं वो एक भारत जोड़ो यात्रा जो है वो उन्होंने, अ, शुरू की हुई है और सूत्रों के हवाले से पता चला था कि आपको भी एक इनविटेशन आया है यात्रा में शामिल होने के लिए। क्या यात्रा में शामिल होंगी और आगे की रणनीति क्या रहेगी?
हाँ, वो मैं मोन्टू भाई मैं बताऊंगी, एक आध दिन में देखूंगी, क्योंकि हमारा यहाँ धरना का कैसा चलता है। पहले तो मैं यहाँ धरना में प्री ऑक्यूपाई थी, इसलिए राहुल जी के, अ, अ, न्योते पर मैं नहीं जा पाई। फिर देखूंगी कब तक उनका यात्रा चलता है, अगर 2024 तक चलता है या फिर 23 पूरा साल चलता है, तो जब कभी भी मैं यहाँ से मैं रुखसत हो जाऊंगी, मतलब इस मुहिम ये दिल्ली से, तो फिर अगर मेरे पास अवेलेबिलिटी टाइम होती है तो मैं वो जहाँ पर यात्रा कर रहे होंगे मैं वहाँ पर कैचअप जरूर करूँगी।
अच्छा, अरुणाचल की जनता को आप क्या कहना चाहेंगे? काफी एक लंबा अरसा हो गया, एक गैप हो गया है जो आपकी वार्ता नहीं पहुंच पाई है अरुणाचल की जनता से, कैसा समर्थन वहां से मिल रहा है, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, अरुणाचल के जा-, जनता सारे लोग बहुत बेचैन हो गए थे और उन लोगों का बहुत ज़्यादा मतलब कंसर्न हमें पता चल रहा था। जब कभी भी मैसेंजर ऑन करते, व्हाट्सएप ऑन करते, तो हर एक, हर कोई यही सवाल कर रहा था कि क्या हो गया टीम AAC को। तो मैंने आज अपने मंच से, अ, अपने शब्दों के जरिए संबो-, संबोधित करते हुए मैंने अपने मंच से क्लियर किया है कि हमें एक महीने तक तो पूरा परमिशन ही नहीं मिला था, इसलिए हमें
कुछ लोग ये भी सोच रहे होंगे शायद कोई आपको लालच दे दिया गया इसलिए आप लोग शांत हैं, ऐसा कुछ
ना ना ना, सवाल ही पैदा नहीं होता।
नहीं? लोग, लोगों ने क्या सोचा, जनता की ऑब्जर्वेशन क्या थी?
नहीं, पूरी अरुणाचल की जनता जानते हैं मुझे, अरुणाचल की जनता जानते हैं कि वो पैसा ही प्रिंट नहीं हुआ जो मुझे खरीद सके यार। मैंने पहले उन लोगों को बता दिया, आरबीआई को एक नया कलर का नया वो कागज लेके आना पड़ेगा, नया स्याही लाना पड़ेगा, जो कि आज तक किसी के हाथ में नहीं है। ऐसा कोई पैसा अगर प्रिंट होता है और उस पैसे की बहुत वैल्यू होती है, पूरे जमीन आसमान सरजमी को खरीद सकता है, तभी मैं बिक पाऊंगी, नहीं तो क्या फायदा।
क्या, क्या, क्या संदेश देना चाहेंगे अरुणाचल की जनता को आप?
अरुणाचल की जनता को मैं ये संदेश देना चाहूंगी कि मेरे प्यारे अरुणाचल के पब्लिक, आप सब स्टार्टिंग से लेके अभी तक सब कुछ आप लोग देखते आ रहे हो और अभी भी देख रहे हो, सुन रहे हो। अभी आगे क्या करना है मुझसे बेहतर समझदार आप लोग हो, अभी आगे आप लोग डिसाइड कीजिएगा, क्योंकि ये मुद्दा जो सिर्फ मेरा या आपका नहीं, ये मुद्दा हम सबका है और हर एक घर का समस्या ये। और मैं समस्या को लेकर यहाँ तक मैं पैदल चली, यहाँ तक आई, बैठी, इतनी महीने दती रही, फिर भी यहाँ अगर हमें कोई जवाब नहीं देता है तो आगे का जवाब अरुणाचल के पब्लिक आप लोगों को देना होगा इस गवर्नमेंट को।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो मेरे साथ toko Sheetal थी, बातचीत करिए। आप सब जानते हैं छः महीने हो गए हैं, गर्मी में आई थी, ठंड हो चुकी है। तमाम जो लोग हैं वो क्या समझ रहे हैं और तमाम बताई सिचुएशन भी toko Sheetal ने कि क्या क्या झेलना पड़ रहा है। आज़ाद देश के अंदर एक नागरिक को अधिकार होता है कि वो अपोज करे, वो प्रोटेस्ट करे, लेकिन एक महीने से सरकार जो है वो परमिशन नहीं देती है, क्योंकि जो आवाज़ है वो भ्रष्टाचार के खिलाफ उठ रही है और जो आरोप लग रहा है वो अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर के ऊपर लग रहा है, जो कि बीजेपी पार्टी के हैं। कितना समझते हैं, क्या सोचते हैं, अपनी राय जो है इस चर्चा पे कमेंट द्वारा हमसे साझा करें। अगली अपडेट के साथ आपके सामने फिर प्रस्तुत होंगे। नमस्कार।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बने रहें हमारे साथ।